क्वेश्चन 23 देखिए, वो कह रहा है evaluate 2 sine square 60 degree minus tan square 30 degree over, over sec square 45। इसकी वैल्यू को हमें क्या करना है, यहां पर इवेल्युएट करना है। तो इसकी वैल्यू को इवेल्युएट करने के लिए इन सब की जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं उनके रेस्पेक्टिव एंगल के लिए हम यहां वैल्यू रख देंगे। तो साइन 60 की जो वैल्यू है वो हमारे पास क्या होती है, sine 60 is root three by two और उसका स्क्वायर हो गया, minus tan thirty is one by root three का स्क्वायर हो गया। नीचे sec 45 हमारे पास होता है, अ, रूट टू का स्क्वायर हो गया। तो यहां पे आ गया two into this is three by four minus का वन बाई थ्री। तो यहां पे आपका दिस इज टू से टू टाइम्स कैंसिल हो गया और यहां पे आ गया 2। ऊपर एलसीएम ले लेंगे तो 6 आ जाएगा, 2 से 3 टाइम्स यहां पे 9 आ गया, 3 से 2 टाइम्स यहां पे 2 आ गया अपॉन 2। इस 2 की यहां मल्टीप्लाई हो जाएगी तो सेवन बाई ट्वेल्व, यानी यहां पर वैल्यू रखने से जो आंसर है वो सेवन बाई ट्वेल्व हमारे पास यहां आ रहा है।